दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम zip lagane ka asaan tarika बताएंगे कि किसी भी सूट में आप zip कैसे लगाएंगे और वो भी आसान तरीके से। तो सबसे पहले हमने ये बैक साइड ले लिया है जो हमारे सूट का है, और उसकी जो शोल्डर है, शोल्डर से हमें मेजर करना होता है और 18 इंच पे मैक्सिमम हम रख सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं रखेंगे। तो आपको ये हमेशा ध्यान रखना है कि शोल्डर से मेजर करना है और 18 इंच उसकी लेंथ होनी चाहिए। और आपको गले से मेजर नहीं करना है, गले की जो डीपनेस है वहाँ से बिल्कुल भी मेजर नहीं करना है, आपको शोल्डर से मेजर करना है और 18 इंच पे मार्क कर लेना है। उसके बाद आप गले के सेंटर से कट कर लेंगे। उसके बाद एक पट्टी कट करेंगे जिसकी चौड़ाई हमें 3 इंच रखना है, उससे ज़्यादा नहीं रखना है। तो 3 इंच पे हम ये पट्टी कट कर लेंगे। देन उसके बाद हम इसे सेंटर फोल्ड कर लेंगे। सेंटर फोल्ड करने के बाद आपको कट कर लेना है और इतना ही कट लगाना है जितना कि आपने अपने suit me zip की लेंथ के लिए कट लगाया ना, उसको मेजर करके आप उसके अकॉर्डिंग कट लगा सकते हैं। उसके बाद आ, हमने जो ये गले में cutting किया था आ, सूट के बैक साइड में, तो उस पर उस पट्टी को हम रखेंगे, ठीक है। तो वो जो पट्टी है हमारी जो हमने कट लगाया है और उसका कट और आपके जो सूट का cutting लगाया है zip के लिए, दोनों को आपस में मिला लेना इस तरह से। ये जो दोनों की cutting है एंड वो आपस में मिलाकर और इस पट्टी को स्ट्रेट करके वहाँ से हम stitching लगा लेंगे। और एक सिंगल टेंशन के हेल्प से, जैसे कि आपका फुल चाप होता है ना, तो एक सिंगल चाप के मार्जिन को लेकर आप उसे स्टिच कर लेंगे। पट्टी लगाने टाइम जब आप यहाँ पे कट के टाइम पे कट के पास आप सिलाई को घुमा के वापस सिलाई करते हैं, तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि किसी भी तरह का वहाँ पे कॉर्नर नहीं बनना चाहिए। आपको हल्का सा कर्व करके वी शेप में वहाँ से आपको वापस घुमा के इस तरह से अटैच कर देना होता है। उसके बाद वहाँ पे कट लगाना होता है इस तरह से। अगर आप इसे चार, चार कोना का या किसी तरह का भी कोना कॉर्नर बनाते हैं ना, तो फिर वो बैठेगा नहीं बराबर, वो वहाँ पे झोल आ जाएगा, जो आप zip लगाएंगे ना फिनिशिंग उसमें नहीं आएगी। उसके बाद हमने ये पट्टी अटैच कर लिया है इसके ऊपर से। अब हम यहाँ पे टॉप स्टिच लगा लेंगे।
तो आप देख सकते हैं कि हमने इस पट्टी को अटैच कर लिया है। उसके बाद इसको हम आसानी से अंदर की तरफ मोड़ सकते हैं। तो अब हम इसको zip पे अटैच करेंगे, ठीक है। zip पे अटैच करने के लिए आपको आ, इस पट्टी को इस तरह अंदर की तरफ मोड़ देंगे और जो zip का आ, साइड वाला एरिया है, बिल्कुल जड़ जो है zip का, एक साइड का, लेफ़्ट साइड, लेफ़्ट साइड पे आपको रखना है, पहले अटैच करना है। तो किनारी लगाना है उसके जड़ में बिल्कुल भी। तो जो आपका चाँप है ना मशीन का, तो एक चाँप आपका zip के ऊपर होगा आ, सिंगल एक साइड का, और लेफ़्ट साइड वाला आपका कपड़े के ऊपर होगा। उसके बीच से आ, किनारी सिलाई चलाना है आपको, बिल्कुल जड़ में चलाना है, तो किनारी सिलाई लगाना है। लेकिन एक चीज़ और इसमें आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप zip अटैच करते हैं तो आपको कपड़ा बिल्कुल भी खींचना नहीं होता। हल्का zip को आप फिनिशिंग के साथ अपनी तरफ खींच सकते हैं, लेकिन कपड़ा को बिल्कुल भी नहीं खींचेंगे। अगर आप खींचते हैं तो उसकी फिनिशिंग बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। तो इस बात का आप हमेशा ध्यान रखें कि जब भी zip लगाएं तो कपड़ा को आपको नहीं खींचना होता है, ठीक है। और जब इसको अटैच करते हुए हम नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे कॉर्नर पे भी आपको फिनिशिंग के साथ यहाँ पे लगाना होता है। तो उसके लिए एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो पट्टी हमने लगाया है उसको अंदर की तरफ से बराबर से पकड़ के अगर अंदर की तरफ से हल्का सा खींचेंगे ना तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली कॉर्नर बन जाएगा और उस कॉर्नर को हमें अटैच करना होता है। तो उसको पकड़ के और वहाँ पे आपको अटैच करना है। देन उसके बाद उसको कॉर्नर पे जैसे ही उसके आगे नहीं बढ़ना है, कॉर्नर पे जाने के बाद एक दो सिलाई से उसे हम लॉक कर देंगे। अब यहाँ पे आपको एक और चीज़ ध्यान देना है, जैसे कि हम लेफ़्ट साइड से इसको अटैच कर रहे थे तो उसकी किनारी सिलाई लगा रहे थे उसके ऊपर। अब जब हम राइट साइड वाले को अटैच कर रहे हैं तो आपको क्या करना है कि जो आपका पूरा टेंशन है, फुल चाप जो है वो zip के नीचे होना चाहिए, ठीक है। और zip को ढकते हुए हमें सिलाई से अटैच करते हुए चले जाना। आप देख सकते हैं कि zip जो है आ, हम कपड़े से ढक रहे हैं, लेकिन हमारा जो चाप है zip के नीचे है, तो उस पर सिलाई चलाते हुए हम इसको अटैच कर लेंगे। लेकिन कपड़ा आपको किसी भी हाल में खींचना नहीं होता है, इस बात का हमेशा आप ध्यान रखेंगे। और जो राइट साइड वाला है उसको आपको zip के नीचे से आपको फुट का इस्तेमाल करते हुए अटैच करना है। तो इस तरह से आप आसानी से zip को फिनिशिंग के साथ अटैच कर सकते हैं। हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, दोस्तों के साथ शेयर, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।